हाय एवरीवन, आज आपको हम सिखाएंगे कि vertical balance sheet कैसे बनाते हैं, क्योंकि कॉमन साइज, कंपैरेटिव और ट्रेंड करने के लिए vertical balance sheet बनाना बहुत ज़रूरी है। तो नॉर्मल जो balance sheet आप देखिए और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में वो टी फॉर्म में रहता है, एसेट्स और लाइबिलिटी, उसको हॉरिजेंटल बोलते हैं। हम हॉरिजेंटल नहीं बनाएंगे, हम vertical balance sheet बनाएंगे, ठीक है। तो vertical balance sheet बनाने के लिए क्या क्या इंफॉर्मेशन चाहिए, कैसे उसको प्रेजेंट करना है, इस वीडियो में समझाऊंगा, ठीक है। वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, अच्छे से समझेगा, और यूज हेडफोन और फ्रेंड लोग से यहाँ से शेयर करना। Let us start. तो ये क्वेश्चन दिखाई दे रहा है आपको, the following balance appearing in the book of so and so as on thirty first March दो हज़ार चौदह, you are required to prepare balance sheet बनाना है। कैश दिया है, land building, prepaid stock, creditor, general reserve, debtor, preliminary expenses, plant machinery में से डेप्रिसिएशन लेस कर दिया है, term loan from bank, bank OD, capital, profit and loss and credit balance, marketable investment, advance tax और प्रोविजन फॉर टैक्स। सबसे पहले आपको ना टिक मार्क करना है कि कैश किधर आएगा। देखो जो करंट असेट्स है, करंट असेट्स जब लिखते हो तो करंट असेट्स के अंदर भी डिटेल में लिखना है कि क्विक एसेट्स है कि नॉन क्विक है। नॉन क्विक किसको बोलते हैं? करंट असेट में तीन चीज नॉन क्विक होता है, स्टॉक, प्रीपेड एक्सपेंस और एडवांस टैक्स। स्टॉक जल्दी बिकता नहीं है, प्रीपेड एक बार खर्चा आप कर दोगे तो वापस नहीं मिलता, आप उसका बेनिफिट ले सकते हो, और एडवांस टैक्स भी वही है, एक बार पैसा गया तो जल्दी मिलने वाला नहीं है। तो तीन चीज नॉन क्विक होता है, स्टॉक, प्रीपेड एक्सपेंस और एडवांस टैक्स, ठीक है। तो पढ़ते हैं, कैश लिखो current asset, cash current asset, कुछ नहीं बोल रहा हूं तो क्विक लेने का। लैंड बिल्डिंग फिक्सेड्स में लेंगे। प्रीपेड एक्सपेंस आया, देखो prepaid expense current asset non quick, stock current asset non quick, creditor current liability में लेंगे सर जी। सर उसमें नॉन क्विक कौन से होते हैं? उसमें नॉन क्विक एक ही होते हैं, बैंक ओडी। हम्म, अच्छा क्वेश्चन करा रहा हूँ, एग्जाम में जरूर करके जाना, जो एस वाई के बच्चे लोग हैं। हम्म, नेक्स्ट क्रेडिटर क्या बोले सर ने? करंट लाइबिलिटी के अंदर लिखना है। जनरल रिजर्व तो रिजर्व में शो करेंगे शेयर होल्डर फंड में। Debtor current asset. Preliminary expense क्या होता है? कंपनी को फॉर्म करने में खर्चा हुआ है, कंपनी को बनाते हैं तो बहुत पैसा खर्चा होता है, इसी को बोलते हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस। वो कोई एसेट नहीं है, नकली है, इसको राइट ऑफ कर देना है। तो ये लॉस है, लेस कर देंगे हम लोग। कहाँ से लेस करेंगे सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को? हम लोग लेस कर देंगे शेयर होल्डर फंड में से।
जब शेयर होल्डर लोग रिजर्व ले रहे हैं तो लॉस भी कौन लेगा, वही लेंगे। Plant machinery fixed term loan from bank borrowed fund में शो करेंगे। कैपिटल तो कैपिटल है, प्रॉफिट लॉस में क्रेडिट बैलेंस रिजर्व है, मार्केटेबल इन्वेस्टमेंट करंट असेट में शो करेंगे। एडवांस टैक्स आया देखो बेटा, current asset non quick, advance tax current asset non quick, और provision for tax current liability में शो करेंगे। चलो बनाते हैं। सबसे पहले क्या कर लेना आप, हेडिंग लिखना title vertical balance sheet as on thirty first March, और तीन रुपीज कॉलम बनाना। ये first column, second column, third column compulsory हमेशा इसी बनाना, तीन कॉलम। किसी भी हेड का मेन आंसर आएगा ना वो थर्ड कॉलम में आएगा, आउटर कॉलम में। मतलब फर्स्ट और सेकंड कॉलम का के लिए सर, फिर एक हेड का एक ही आंसर आएगा वो बाहर लिखेंगे। तो फर्स्ट दो कॉलम का के लिए वो ना, अगर कोई चीज एक से ज्यादा रहेगा, हेड के अंदर बहुत सारे खर्चे एक से ज्यादा रहेगा तो हम फर्स्ट कॉलम में लिखेंगे, टोटल करके बाहर निकालेंगे। अभी करके दिखाता हूँ कैसा आपको प्रेजेंट करना है। बस मैं बोल रहा हूँ एक ही आंसर रहेगा ना हेड का, वो ही बाहर जाता, बाकी अंदर डांस करते रहो फर्स्ट और सेकंड कॉलम में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन देखते जाओ। फर्स्ट लिखेंगे सोर्सेस ऑफ फंड। मैं एक्सप्लेन भी करूंगा, चिंता मत करो। सोर्सेस ऑफ फंड, बिजनेस में पैसा कहाँ कहाँ से आता है, कुछ खुद का पैसा है, कुछ भीख मांगा हुआ पैसा है। तो फर्स्ट लिखेंगे share holder fund. Share holder fund, share holder fund को बहुत सारा नाम है, share holder fund, owner fund, own fund, net worth, proprietor fund, सब उसी का नाम है। Share holder fund, owner fund, own fund, net worth, proprietor fund, ये पांचों नाम उसी का है, शेयर होल्डर फंड का। तो कुछ भी लिखो। तो शेयर होल्डर फंड में सबसे पहले लिखेंगे कैपिटल। कैपिटल। अब सुनो, जो शेयर होल्डर फंड है उसका एक ही आंसर बाहर आना चाहिए, मतलब अंदर ही नाचते रहो। तो शेयर कैपिटल समझे, तो शेयर कैपिटल है अस्सी हजार, मतलब हमारे पास दो ही कॉलम है शेयर कैपिटल। उसमें रिजर्व ऐड करेंगे। रिजर्व में देखो general reserve, general reserve add करेंगे, ऐड जनरल रिजर्व। तो जनरल रिजर्व का अमाउंट है फोर्टीन थाउजेंड। इसमें profit and loss account credit balance add करेंगे, क्रेडिट मतलब प्रॉफिट है सिक्सटीन थाउजेंड। और बेटा ये सब प्लस करने के बाद लॉस माइनस करेंगे, लेस फिक्टिशियस असेट बोलते हैं, लेस प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, वो लेस करने का लॉस है। तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस का अमाउंट है तीन हजार, ये लेस होगा, ब्रैकेट डाल देना, ब्रैकेट का मतलब माइनस। अब बेटा कट करने के बाद जो आंसर आएगा हम बाहर लिखेंगे, एड लेस कर लो, आंसर आएगा one lakh seven thousand. Next column next line, इसको बोलते हैं, इसको नाम है बेटा, इसको बोलते हैं नेटवर्थ, बोलते हैं नेटवर्थ।
बोलो बेटा समझा नेटवर्थ कैसे निकाला सर ने? शेयर कैपिटल में रिजर्व ऐड करो, लॉस माइनस कर देना, नेटवर्थ। देखो मैंने क्या बोला, एक हेड का शेयर होल्डर फंड एक हेड है, एक हेड का एक ही आंसर बाहर आना चाहिए, बाकी अंदर नाचते रहो, अंदर कुछ भी करो, बाहर एक ही आंसर आना चाहिए। सेकेंड, सेकेंड पार्ट बोरोड फंड या लोन फंड बोल सकते हो, लोन फंड तो आ जाओ। लोन फंड में क्या है देखो, एक तो खुद ही लोन फंड ही दिया है, लोन फंड में लोन फंड ही लिखा डायरेक्ट, मिला क्या? अरे टर्म लोन फ्रॉम बैंक है ना बेटा, टर्म लोन फ्रॉम बैंक कितना रकम है? 35, एक ही है ना बेटा, एक ही है। अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो, तो सीधा बाहर जा रहे हैं हम, तो एक ही है ना इसीलिए बाहर लिखा हूँ। इनका बहुत सारे अंगूर जैसे थे तो इसीलिए अंदर लिखने का। तो टैली अमाउंट आपको आएगा 1,42,000 बेटा जी, ये टैली अमाउंट आ गया vertical balance sheet का। हाँ, इसको बोलेंगे टोटल फंड अवेलेबल। क्या बोलेंगे? टोटल फंड अवेलेबल। कैसे है सर टैली अमाउंट बताओ ना। अरे बेटा जो तीसरा कॉलम है उसको प्लस करो बस, जो तीसरा कॉलम है ना उसी को प्लस करो, this plus this tally amount आ गया vertical balance sheet का। मतलब इसका मतलब क्या होता है, हमारे पास कितना फंड इकट्ठा हो गया उड़ाने के लिए, कुछ शेयर होल्डर का पैसा, कुछ लोन पैसा, तो पैसा होता है, इतना पैसा इकट्ठा हो गया कंपनी के पास। अब आते हैं सेकेंड पार्ट, क्या लिखेंगे सर? सेकेंड पार्ट, इसका नाम है एप्लीकेशन ऑफ द फंड। आपने पैसा किधर किधर उड़ाया, एप्लीकेशन ऑफ द फंड। उसमें पहला तो हमने शॉपिंग किया अमेज़न पे, नहीं रे, फिक्स्ड एसेट्स खरीदा, फिक्स्ड असेट्स खरीदा। फिक्स्ड एसेट्स में क्या क्या खरीदा हमने? लैंड बिल्डिंग और प्लांट एंड मशीनरी। तो सुनो, लैंड एंड बिल्डिंग एक से ज़्यादा है तो second column, land and building का अमाउंट है 40,000, सुन रहे हो, एक से ज़्यादा इसीलिए सेकंड कॉलम। और प्लांट एंड मशीनरी का अमाउंट है 52,000, प्लांट एंड मशीनरी का अमाउंट है 52,000, दोनों को प्लस करके बाहर निकाल दो तो five plus four nine ninety two thousand outer column. Second investment, इस क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट नहीं है तो सीधा सीधा वर्किंग कैपिटल पे हिट करते हैं, वर्किंग कैपिटल। अब बेटा सुनो, वर्किंग कैपिटल के लिए डिटेल में जाएँगे। वर्किंग कैपिटल कैसे आता है? Current assets less current liability. लेकिन करंट असेट्स के अंदर भी उसके दो बच्चे हैं, क्विक और नॉन क्विक, तो हमें डिटेल में जाना पड़ेगा। तो वर्किंग कैपिटल में लिखेंगे small letter A current asset, hmm, current asset, current assets के अंदर जाना है तो नंबर 1 क्विक असेट, अब इससे अंदर मत जाओ। क्विक एसेट्स में कौन से कौन से आएंगे मालूम है? एक तो कैश आएगा 6000। सर ये वाला कॉलम किस लिए बनाए हो? करंट असेट्स के लिए ही बनाए हैं। करंट असेट्स और करंट लायबिलिटी के लिए फर्स्ट कॉलम है, स्पेशल उन्हीं के लिए वीआईपी ट्रीटमेंट। तो कैश है 6000, कैश के बाद डेटर 18,000, और एक है मार्केटेबल इन्वेस्टमेंट 10,000। मैं जैसा प्रेजेंट कर रहा हूं ना इसी तरीके से प्रेजेंट करना, फुल मार्क्स मिलेगा। इनको प्लस करो, इसको प्लस करोगे तो टोटल आएगा 34,000। इसको बोलते हैं टोटल क्विक एसेट। क्या बोलते हैं? Total quick asset. अब हम ढूंढेंगे नॉन क्विक। करंट असेट्स के दो बच्चे हैं, क्विक और नॉन क्विक। अब मैं बाकी फॉर्मेट इधर कंटिन्यू करता हूं। हाँ ये तो हो गया क्विक बेटा। अब आते हैं नंबर 2, इसके अंदर non quick, non quick asset. तो नॉन क्विक एसेट्स में क्या क्या होते हैं? स्टॉक ऑफ प्रीपेड और एडवांस टैक्स। स्टॉक है 30,000। जो जल्दी हमारा जो पैसा फंसा है जल्दी मिलता नहीं, स्टॉक जल्दी बिकता नहीं बेटा। हर दुकान वाला इसलिए तो परेशान है, बिजनेस जल्दी होता नहीं, स्टॉक जल्दी बिकता नहीं है। स्टॉक प्रीपेड एक्सपेंस 10,000 और एडवांस टैक्स। सर इसके अलावा कुछ होते हैं? नहीं बेटा, ये तीन ही होते हैं। अच्छे से रट्टा मार के जाओ। एडवांस टैक्स 18,000। तो इन तीनों को प्लस कर दो, आप इसी कॉलम में रुकना, बाहर मत जाना। इसका टोटल आता है 58,000। सुनो, इसको बोल देना टोटल नॉन क्विक। सुनो, 34,000 क्विक एसेट्स है और 58,000 नॉन क्विक एसेट है, दोनों को प्लस करो तो आपको मिलेगा CA. CA तो मैं ही हूं, करंट एसेट, करंट असेट्स मिलेगा 1 प्लस 2। सुन रहे हो, 1 प्लस 2, तो 34,000 प्लस 58,000 करंट असेट प्लस करो, 92,000 आएगा। अब इसको आप बाहर लिखो सेकंड कॉलम में। समझा बेटा करंट असेट्स कैसे आया? Quick assets plus non quick, दोनों प्लस करेगा तो CA मिलेगा, करंट असेट। जैसा आपने करंट असेट के साथ किया वैसे आप करंट लायबिलिटी के साथ भी करेंगे। तो जैसा अभी स्मॉल लेटर ए लिखे थे, अभी लिखेंगे small letter B, current liability. Current liability में इसके अंदर भी इसके भी दो बच्चे हैं, क्विक लायबिलिटी, कुछ लायबिलिटी बहुत जल्दी देना पड़ता है, क्विक लायबिलिटी। चलो तो क्विक लायबिलिटी में आएगा एक क्रेडिटर है 8,000 का, फर्स्ट कॉलम में लिखना कि फर्स्ट कॉलम केवल करंट असेट से करंट लायबिलिटी के लिए, तो एक तो क्रेडिटर लिख दिए, क्रेडिटर के बाद प्रोविजन फॉर टैक्स 16,000, ये क्या होता है सर? अरे गवर्नमेंट को टैक्स देने के लिए साइड में पैसा रखा है। तो 16 प्लस 8 दोनों को प्लस करके अंदर ही आप रुकना, 24,000। इसको बोलेंगे टोटल क्विक लाइबिलिटी। अब नंबर टू, जैसे इनके तीन नॉन क्विक है, इनका एक ही नॉन क्विक है। Non quick liability, non quick liability का मतलब टाइम लगेगा मुझे पे करने के लिए, रातों रात नहीं पे कर दूंगा मैं। इसमें आता है एक ही बैंक ओवरड्राफ्ट। अगर आपका बैंक बैलेंस माइनस में तो टाइम लगेगा उसको प्लस बनने में। मेहनत करूंगा, बिजनेस करूंगा, पैसा मिलेगा तब जाके आपका पैसा वापस करूंगा, तो रातों रात नहीं होगा। अठारह हज़ार एक ही है तो टोटल करने की जरूरत नहीं, इसको सीधा प्लस के बाहर निकालते तो twenty four plus eighteen plus कर दो, आंसर forty two thousand. Forty two thousand को बोलेंगे करंट लाइबिलिटी। करंट लाइबिलिटी लिख देना ब्रैकेट में वन प्लस टू। सर हम ढूंढ क्या रहे हैं? हम ढूंढ रहे हैं बेटा वर्किंग कैपिटल। और वर्किंग कैपिटल कैसे आता है? C A minus C L, C A minus C L. ये रहा CA और ये रहा C L. What a presentation. तो CA में से सी एल माइनस करो, अब जाके वर्किंग कैपिटल आएगा, वो बाहर लिखो तो वर्किंग कैपिटल आएगा आपका फिफ्टी थाउजेंड। इसको बोल देने का वर्किंग कैपिटल, बोल देना कैसे आया, CA माइनस सी एल करने का। और ये रहा आपका टैली अमाउंट। टैली अमाउंट कैसे आएगा? फिक्स्ड असेट्स का आंसर इन्वेस्टमेंट नहीं है और वर्किंग कैपिटल, तो 92 प्लस 50 आंसर 1,42,000। इस टैली अमाउंट मिला। इसको बोलेंगे टोटल फंड अवेलेबल, इसको बोलेंगे टोटल फंड एम्प्लॉयड। ये पैसा यहाँ यहाँ फंसा है, टोटल फंड एम्प्लॉयड मिला, हो गया प्रॉब्लम कंप्लीटेड। एज्यूम करता हूँ बेटा अच्छे से समझ में आया कि हमने vertical balance sheet कैसे बनाना है एग्जाम में। भाई प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस करोगे इजी लगेगा। तीन कॉलम बनाना है, याद रखो। फर्स्ट कॉलम में थर्ड कॉलम में कभी नहीं जाना, एक हेड का एक ही आंसर आएगा, एक हेड का एक ही आंसर आएगा, एक हेड का एक ही आंसर आएगा, बाकी अंदर नाचते रहो। फिर फर्स्ट कॉलम क्यों बनाया? क्यों लोग क्विक असेट्स और नॉन क्विक के लिए बनाया। अरे quick non quick, quick non quick दोनों को प्लस करने के लिए चाहिए ना, फिर दोनों को प्लस करके हम लोग करंट असेट्स आएगा। ऐसे क्विक नॉन क्विक को प्लस करके करंट लाइबिलिटी आएगा, इसीलिए हमने बनाए थे। ठीक है, चलो bye bye, thanks for watching the video. Friend लोगों को जरूर शेयर करना। चलो बाय बाय।